नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका G-One online Test की वीडियो में। दोस्तों आज हम अपनी वीडियो में मनोविज्ञान यानी psychology के कुछ प्रश्नों को पढ़ेंगे। हमने क्या किया है कि जो B.Ed की पुस्तक है psychology की, उसमें करीबन छः यूनिट थी। हमने छः यूनिटों के बहुविकल्पी यानी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन लेकर आपके लिए आए हैं। दोस्तों हमने पूरी किताब के छः के छः यूनिट के कुछ क्वेश्चनों को, चुनिंदा क्वेश्चनों को चुना है ताकि आपके जो psychology है वो अच्छे से याद हो सके। यदि आप पहली बार psychology पढ़ने जा रहे हैं, यानी कि आप काफ़ी टाइम से पढ़ी नहीं है, तो आपके लिए बहुत अच्छी होने वाली है। दोस्तों यदि आप पहले से ही पढ़ते चले आ रहे हैं और आपकी psychology अच्छी है, ठीक ठाक सी है, तो दोस्तों ये वीडियो आपका एक प्रकार से रिवीजन का काम करेगा। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना और शुरू करते हैं। दोस्तों दोस्तों पहला प्रश्न है, सर्वप्रथम मनोविज्ञान को किसका विज्ञान कहा गया? दोस्तों इसका आंसर देने से पहले एक बार टेबल देख लेते हैं, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। psychology, psychology जो है एक ग्रीक भाषा का शब्द है। इसको हमने दो भागों में बांट दिया, साइको जिसका अर्थ होता है आत्मा और लॉक्स जिसका अर्थ होता है अध्ययन। तो दोस्तों आप समझ चुके होंगे कि पहले सबसे पहले इसको आत्मा का विज्ञान कहा जाता था, परंतु आत्मा में सही परिभाषा के अभाव के बाद में इसे बीच में मन का और अब यानी आधुनिक समय में इसे व्यवहार का विज्ञान कहा जाता है। व्यवहार चाहे पशु का हो या मनुष्य का, दोनों प्रकार के लोगों का ये व्यवहार का अध्ययन करता है। ठीक है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर होना चाहिए सर्वप्रथम मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान कहा गया, यानी ऑप्शन नंबर बी। आधुनिक समय में मनोविज्ञान निम्न में से किसका विज्ञान माना जाता है? जैसे दोस्तों अभी हमने थोड़ी देर पहले बताया कि आधुनिक समय में जो मनोविज्ञान है वो व्यवहार का विज्ञान माना जाता है, चाहे वो पशु का हो या मनुष्य का, यानी ऑप्शन नंबर सी। मनोविज्ञान निम्न में से कौन सा विज्ञान है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सामाजिक विज्ञान। अगला देखते हैं दोस्तों, मनोविज्ञान को चेतना के विज्ञान के रूप में किसने प्रतिपादित किया? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा option number C, James Selye तथा विलियम जेम्स ने। मनोविज्ञान किस प्रकार का विज्ञान है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, विधायक। मनोविज्ञान किसका अध्ययन कराता है? दोस्तों जैसे कि अभी हमने थोड़ी देर पहले जिक्र किया था कि मनोविज्ञान व्यवहार का अध्ययन कराता है, चाहे वो पशु का हो या मनुष्य का। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पशु तथा सॉरी मानव तथा पशु व्यवहार दोनों का। अगला देखते हैं दोस्तों, प्रथम मनोविज्ञान की प्रयोगशाला स्थापित करने वाले थे। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, वुंट। तो दोस्तों वुंट के बारे में थोड़ी सी कुछ जानकारी और ले लेते हैं। विलियम वुंट, दोस्तों ये कौन थे? आधुनिक मनोविज्ञान का जनक इन्हीं माना जाता था। वुंट ने मनोविज्ञान को विज्ञान माना और सबसे पहले अपने आप को मनोवैज्ञानिक भी विलियम, विलियम वुंट ने ही कहा था और प्रायोगिक मनोविज्ञान का जनक भी इन्हें ही माना जाता है। और सन 1879 में लिपिजिंग विश्वविद्यालय में मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला स्थापित करने वाले भी विलियम वुंट थे। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर ए। शिक्षा मनोविज्ञान, मनोविज्ञान के सिद्धांतों सॉरी सिद्धांत और अनुसंधानों का शिक्षा में प्रयोग है, यह कथन किसका है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, स्किनर।
मनोविज्ञान अध्ययनों में किस पद्धति को अपनाया जाता है? दोस्तों मनोविज्ञान अध्ययनों की जो पद्धति अपनाई जाती है वो वैज्ञानिक पद्धति अपनाई जाती है। और दोस्तों कहा जाता है कि मनोविज्ञान जो है कला और विज्ञान दोनों ही है। अगले देखते हैं दोस्तों, बालकों के विकास का अध्ययन मनोविज्ञान की किस शाखा में किया जाता है? दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, विकासात्मक मनोविज्ञान में। पशु व्यवहार का अध्ययन मनोविज्ञान के किस क्षेत्र में किया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, तुलनात्मक मनोविज्ञान में। मनोविज्ञान मानव अनुभव एवं व्यवहार का यथार्थ विज्ञान है, यह कथन किसका है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, टाउल्स का। अगला देखते हैं दोस्तों, शिक्षा मनोविज्ञान का केंद्र है। दोस्तों शिक्षा मनोविज्ञान का केंद्र एक बालक माना जाता है, क्योंकि एक बालक के इर्द गिर्द ही जितनी प्रक्रिया होती है शिक्षा से संबंधित वो सभी एक बालक के इर्द गिर्द होती हैं। तो यानी शिक्षा मनोविज्ञान का जो केंद्र माना जाता है वो बालक माना जाता है, ऑप्शन नंबर ए। शिक्षा मनोविज्ञान का ज्ञान आवश्यक है छात्रों के लिए, अध्यापकों के लिए, अभिभावक के लिए, सभी के लिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सभी के लिए। शिक्षा मनोविज्ञान सहायक है अनुशासन में, सर्वांगीण विकास में, मूल्यांकन में, बाल विकास के ज्ञान में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सर्वांगीण विकास में मनोविज्ञान सहायक होता है। दोस्तों अगला देखते हैं, निम्न में से कौन सा व्यक्तिगत विभिन्नता को शैक्षिक महत्व है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा व्यक्तिगत शिक्षण, लिंग भेद के अनुसार शिक्षा, शारीरिक दोषों की ओर ध्यान, ये सभी, यानी ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। निम्नलिखित में कौन सी व्यक्तिगत विभिन्नताओं पर आधारित प्रविधि है? तो दोस्तों प्रोजेक्ट प्रणाली और डाटा प्रणाली दोनों ही व्यक्तिगत विभिन्नताओं पर आधारित एक प्रविधि है, यानी ऑप्शन नंबर सी। व्यक्तिगत विभिन्नता से हमारा तात्पर्य व्यक्तित्व के उन सभी पहलुओं से है जिनका मापन व मूल्यांकन किया जा सकता है। यह किसका कहना है? तो दोस्तों ये इसका जो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, टाइलर। आगे देखते हैं दोस्तों, निम्न में से कौन सा व्यक्तिगत विभिन्नता का कारण है? तो दोस्तों व्यक्तिगत विभिन्नता का कारण वंशानुक्रम, वातावरण, लिंग भेद, ये तीनों ही होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी सही होगा। निम्न में से कौन सा व्यक्तिगत विभिन्नता का प्रकार नहीं है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऊंचाई में विभिन्नता हो। ऊंचाई में विभिन्नता एक व्यक्तिगत विभिन्नता का कारण, विभिन्नता का प्रकार नहीं हो सकता, यानी ऑप्शन नंबर सी होगा। पिछड़े बालक की पहचान होती है। दोस्तों पिछड़े बालक होता क्या है? पिछड़े बालक ऐसे बालक जो सामान्य बालकों से कम सीखने की क्षमता रखते हैं उन्हें पिछड़े बालक कहा जाता है। तो दोस्तों अभी पूछ रहा है कि पिछड़े बालक की पहचान होती है, तो पिछड़े बालक की जो पहचान होती है वो शैक्षिक लाभदी से होती है। तो दोस्तों राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। पिछड़े बालक की मुख्य पहचान किससे होती है? तो दोस्तों इसमें ऑप्शन दे रखे हैं सी से कम शैक्षिक लाभदी, पिचासी से कम शैक्षिक लाभदी, नब्बे से कम शैक्षिक लाभदी, ये सभी। तो दोस्तों इसको जानने से पहले हम टर्मन द्वारा दी गई तालिका को एक बार देख लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे 140 से ऊपर की जिसकी शैक्षिक लाभदी होगी।
चालीस के बीच में होगी वह उत्कृष्ट माना जाएगा और 110 से लेकर 120 के बीच में जिनकी होगी वो सामान्य से ऊपर माना जाएगा। दोस्तों इसी प्रकार से 90 से अगर 110 के बीच में होती है तो वो सामान्य व्यक्ति माना जाता है, और यदि 80 और 90 के बीच में होती है तो मंद बुद्धि, और जिसकी 70 से 80 के बीच में शैक्षिक लब्धि होती है तो वह निर्बल बुद्धि की सीमा मानी जाती है। 50 से और 70 के बीच में अगर होती है शैक्षिक लब्धि तो वो मूर्ख माना जाता है, और 25 से 50 के बीच में होती है तो वह मूढ़ बुद्धि माना जाता है, और 0 से अगर 25 के बीच में होती है तो जड़ बुद्धि यानी कि बिल्कुल निपट माना जाता है। तो दोस्तों ये टर्मन के द्वारा, और टर्मन के द्वारा एक सूत्र भी दिया था दोस्तों, जिसके द्वारा हम बुद्धि लब्धि निकाल सकते हैं। जैसे दोस्तों इसमें क्या होता है कि जो आपकी मेंटली एज होती है उसकी शारीरिक एज से डिवाइड किया जाता है और डिवाइड करने के बाद उसे सौ से गुणा कर दिया जाता है। तो इससे जो होती है बुद्धि आईक्यू निकल के आ जाता है, नहीं बुद्धि लब्धि निकल के आती है। तो दोस्तों तो ये आपको पूछ रहा है पिछड़े बालक की मुख्य पहचान किससे होती है। तो दोस्तों पिछड़े बालक की पहचान देख लेते हैं जो सामान्य से नीचे होगा, यानी कि पिचासी से कम वाला राइट आंसर होगा, यानी ऑप्शन नंबर बी। जन्मजात योग्यताओं की तुलना में कम शैक्षिक उपलब्धि होती है। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा पिछड़े बालकों की। अपनी देखभाल के प्रशिक्षण की आवश्यकता किस बालक को होती है? दोस्तों अपनी देखभाल की जो प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है वो पिछड़े बालक को ही होती है, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला देखते हैं, प्रतिभाशाली बालक की विशेषता होती है। दोस्तों जो प्रतिभाशाली बालक होगा वो सामान्य अध्ययनों में ज्यादा रुचि रखता है, यानी ऑप्शन नंबर डी सही होगा। जन्म के समय बालक में हड्डियों की संख्या होती है। दोस्तों जन्म के समय बालक की जो हड्डियों की संख्या होती है, ये मैंने अपने पेज पर भी डाला था, तो उस पर काफी ज्यादा विवाद हुआ था। कुछ ने कहा था कि ये सारे ऑप्शन गलत हैं। बिल्कुल आपने सही कहना था, क्योंकि लगभग जो ऑप्शन दिए गए थे मैंने जो आपको छब्बीस क्वेश्चन में दे रहा हूँ बिल्कुल सेम थे। दोस्तों मैंने क्या किया है कि ये जो किताब है बीएड की जो किताब है, मैंने उसी में से ये रखा था और उसमें यही ऑप्शन दिए थे। मैं आपको उसमें एक क्लिप भी दिखा देता हूँ, मैं आपको उसका एक चित्र दिखा देता हूँ। तो जैसे आप देख पा रहे हो इसमें लिखा हुआ है साफ साफ। तो दोस्तों 270 मानी जाती है और ये कभी कभी 300 तक पहुंच जाती है, बिल्कुल दोस्तों फिक्स नहीं है एवरेजन। तो अभी क्या होता है कि जब जन्म के समय बालक की जो हड्डियां होती है वो 270 या 300 के आसपास होती हैं। दोस्तों मैं भी इस बात को मानता हूँ, ठीक है। और ये जब आप विकल्प देखेंगे वहां पर उसमें अनुसार आप लगा सकते हैं। जन्म के समय 270 या 300 हो सकती हैं। इसके बाद बाल्यावस्था जब दो वर्ष का बच्चा होता है तो उसमें 350 या 370 के आसपास में हड्डियां हो जाती हैं। ऐसा यूं होता है क्योंकि जो जन्म के समय जो हड्डियां होती हैं कुछ लचीली होती हैं और काफ़ी ज़्यादा लचीली होती हैं, तो उस समय उनको एक हड्डी के रूप में नहीं गिना जाता। जैसे जैसे वह सख्त होने लगती है तो वह हड्डियों के रूप में गिनी जाती हैं और वे हड्डियाँ करीबन बाल्यावस्था में आते हुए दो वर्ष की आयु में होते होते 270 के आसपास हो जाती हैं। और जैसे वयस्क होता जाता है वो हड्डियों की संख्या कम हो जाती है। वो इसलिए हो जाती है क्योंकि कुछ हड्डियां आपस में एक दूसरे से जुड़ जाती हैं और वो दो हड्डियां मिलकर या दो या तीन हड्डियां मिलकर एक हड्डियां बन जाती हैं, जिससे उनकी संख्या कम होती रहती है और ये वयस्क अवस्था में 206 हो जाती हैं। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा, मैं किताब के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ दोस्तों, अगर आप गूगल पर सर्च करेंगे तो उसमें 300 लिखा हुआ है, तो वो आप देख सकते हैं दोस्तों। तो 26 का राइट आंसर मैं बी लगा रहा हूँ, यानी 270।
नवजात शिशु के सिर की लंबाई उसकी कुल लंबाई के कितने प्रतिशत होती है? दोस्तों, नवजात शिशु के सिर की लंबाई उसके कुल लंबाई की 25 परसेंट होती है। दोस्तों, जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता जाता है, उसकी सिर की जो लंबाई होती है, वो कम होती जाती है और अन्य जो शरीर होता है, वो बढ़ता जाता है। यानी सर की परसेंटेज कम होता जाता है। तो यानी सत्ताईस सवाल, यानी नवजात शिशु के सर की जो लंबाई होती है, वो कुल शरीर की पच्चीस परसेंट होती है, यानी ऑप्शन नंबर ए। शेष अवस्था की विशेषता है। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा शारीरिक विकास में तीव्रता, सीखने में तीव्रता, कल्पना शक्ति का विकास, यानी ये तीनों ही सही है, यानी ऑप्शन नंबर डी सही होगा। संवेगात्मक स्थिरता सबसे अधिक होती है। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, किशोर अवस्था में। दोस्तों, किशोर अवस्था को ही तूफान की अवस्था माना जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला देखते हैं दोस्तों, दूध के दांत गिरने एवं स्थायी दांत आने की आयु होती है लगभग लगभग में पूछा है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर होगा छह वर्ष। छह वर्ष की आयु में दूध के दांत गिरने और नए दांत आने की प्रक्रिया स्टार्ट हो जाती है। मैकडूगल ने संवेगों की संख्या बताई है। तो दोस्तों, मैकडूगल ने संवेगों की संख्या करीबन चौदह बताई है, जैसे कि आप तालिका में एक तरफ देख पा रहे होंगे। ये सभी जैसे भय, क्रोध, घृणा, आश्चर्य, वत्सल्य, विषाद, संरचनात्मक भावना, स्वामित्व की भावना, एकाकीपन, कामुकता, दोस्तों ये सभी जो होती हैं करीबन चौदह बताई है, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला देखते हैं दोस्तों, बाल्यावस्था की प्रमुख विशेषता है। दोस्तों, बाल्यावस्था की मानसिक विकास, सामाजिक विकास, कौतूहल की प्रबलता, यानी ये सभी सही हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी सही होगा। शिशु के सामाजिकरण की प्रक्रिया प्रारंभ होती है। दोस्तों, शिशु के जो सामाजिकरण की जो प्रक्रिया है वो जन्म से ही स्टार्ट हो जाती है, तो यानी ऑप्शन नंबर ए सही होगा। घनिष्ठ मित्रता की प्रवृत्ति पाई जाती है। दोस्तों, घनिष्ठ मित्रता की जो प्रवृत्ति पाई जाती है वह किशोर अवस्था में पाई जाती है, यानी ऑप्शन नंबर सी होगा। शारीरिक विकास का क्षेत्र है स्नायुमंडल, मांसपेशियों की वृद्धि, इंड्रोसिन, ग्लेडल। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा ये सभी, यानी ऑप्शन नंबर डी। शेष व्यवस्था की विशेषता नहीं है शारीरिक विकास में तीव्रता, मानसिक विकास में तीव्रता, दूसरों पर निर्भरता, नैतिकता का दोष। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, नैतिकता का दोष। अगला देखते हैं दोस्तों, तर्क, जिज्ञासा तथा निरीक्षण शक्ति का विकास होता है। दोस्तों, तर्क, जिज्ञासा तथा निरीक्षण शक्ति का विकास होता है। तो दोस्तों, हम एक बार ये देख लेते हैं पियाजे के अनुसार। दोस्तों, पियाजे ने क्या माना है? स्थूल मूर्त संक्रांतक अवस्था जो सात से ग्यारह वर्ष तक की आयु होती है, उसमें तर्क, जिज्ञासा तथा निरीक्षण शक्ति का विकास हो जाता है। मैं जीन पियाजे के अनुसार बता रहा हूँ दोस्तों। तो दोस्तों, इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी ग्यारह वर्ष तक की आयु तक होगा दोस्तों। आगे देखते हैं दोस्तों, किशोरों के समुचित विकास के लिए आवश्यक है। दोस्तों, किशोरों के समुचित विकास के लिए सदाचार, नैतिक और आदर्श शिक्षण ये सभी आवश्यक है, यानी ऑप्शन नंबर डी। किशोर अवस्था बड़े संघर्ष, तनाव, तूफान एवं विरोध की अवस्था है। यह कथन किसका है? तो दोस्तों, ये जो इसका जो राइट आंसर होगा option number B Stanley Hall. तो दोस्तों इसका right answer option number B होगा। अगला देखते हैं दोस्तों, किशोर अवस्था का आरंभ होता है। दोस्तों किशोर अवस्था का जो आरंभ होता है दोस्तों अलग अलग मनोवैज्ञानिक ने वैसे अलग अलग रखती है, परंतु आप मैं एक बार इस पर डिस्कस कर लेते हैं, देखते हैं दोस्तों। शेष अवस्था जो होती है वो जन्म से पाँच या छः वर्ष तक मानी जाती है। बाल्यावस्था पाँच से छः वर्ष, पाँच या छः वर्ष से लेकर बारह वर्ष तक मानी जाती है। किशोर अवस्था बारह वर्ष से अट्ठारह वर्ष तक मानी जाती है और जो प्रौढ़ अवस्था होती है वो अट्ठारह वर्ष के ऊपर मानी जाती है। दोस्तों अलग अलग मनोवैज्ञानिक वैसे अलग अलग रखी है, मगर जो मैं आपको बता रहा हूँ, जो मैंने आपको एक तरीका तालिका बना के दी है, ये बिल्कुल फिक्स फिक्स होती है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, तेरह वर्ष की आयु जो होती है वो किशोर, तेरह वर्ष की आयु से जो होती है वो किशोर अवस्था प्रारंभ होती है। किशोरों की शिक्षा के लिए आवश्यक है सदाचार की शिक्षा, यौन शिक्षा, नैतिक शिक्षा, आदर्श शिक्षा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, आदर्श शिक्षा। शायद दोबारा आ गया क्वेश्चन। किशोर अवस्था की प्रमुख विशेषता है शारीरिक परिवर्तन, मानसिक विकास, बौद्धिक विकास। दोस्तों ये सभी यानी ऑप्शन नंबर डी। अगले देखते हैं दोस्तों, प्रयास एवं त्रुटि द्वारा सीखने का सिद्धांत का प्रतिपादन किया। दोस्तों प्रयास एवं त्रुटि द्वारा सीखने के सिद्धांत का प्रतिपादन जो क्या है वो थॉर्नडाइक ने किया है। दोस्तों यदि आपने थॉर्नडाइक से संबंधित वीडियो देखना है तो दोस्तों हम मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसमें बहुत ही अच्छे तरीके से उनके द्वारा लिखी किताबें, उनके द्वारा किए गए प्रयोग, दो प्रयोग और उनसे संबंधित सभी जो संबंधित जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो हमने उसमें वीडियो में रखे हैं। और दोस्तों बहुत ही शॉर्ट ट्रिक इस्तेमाल की है, अगर आप उसको देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप आराम से देख सकते हैं। थॉर्नडाइक ने अपने सिद्धांत का प्रतिपादन हेतु प्रयोग किया। तो दोस्तों थॉर्नडाइक ने अपने सिद्धांत के प्रतिपादन हेतु जो प्रयोग किया था वो बिल्ली पर उन्होंने प्रयोग किया था। कोहलर ने अपने सिद्धांत के प्रतिपादन हेतु प्रयोग किया। दोस्तों कोहलर ने अपने सिद्धांत के प्रतिपादन हेतु चिंपैंजी पर उन्होंने प्रयोग किया था। अगला देखते हैं दोस्तों, स्किनर ने अपने सिद्धांत के प्रतिपादन हेतु प्रयोग किया। दोस्तों स्किनर ने सफेद चूहों पर अपना प्रयोग किया था। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सही होगा। पैवलोव ने संबंधित अनुक्रिया सिद्धांत का प्रतिपादन किया। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा 1904। दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं, पहला स्किनर, थॉर्नडाइक, कोहलर, इन संबंधित सभी वीडियो हमने अपने चैनल पर डाल रखी है। दोस्तों यदि आप देखना चाहते हैं बहुत ही शॉर्ट ट्रिक द्वारा उनके द्वारा किताबें, प्रयोग किस किस से संबंधित प्रयोग किए हैं, तो दोस्तों बहुत बहुत सब कुछ हमने बहुत अच्छे ढंग से इसमें समझाया है। दोस्तों प्लीज़ आप उसमें जाकर अपने वीडियो देख सकते हैं और बहुत अच्छे शॉर्ट ट्रिक भी इस्तेमाल की है ताकि आप हमेशा याद रख सकें। एक बार आप वीडियो देखेंगे तो लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूल पाएंगे दोस्तों। अगले देखते हैं फोर्टी एट क्वेश्चन का देखते हैं आंसर। पैवलोव ने अपने सिद्धांत के प्रतिपादन हेतु प्रयोग किया। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा कुत्ते पर। अगले देखते हैं दोस्तों, सीखने की खेल विधि उपयोगी है। तो दोस्तों सीखने की जो खेल विधि का जो उपयोग किया जाता है वो बाल्यावस्था में किया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर से ए सही होगा। अधिगम का शिक्षा में योगदान है।
तो दोस्तों अधिगम का जो शिक्षा में योगदान है, व्यवहार परिवर्तन, व्यवहार में परिवर्तन लाने के लिए, नवीन अनुभव प्राप्त करने के लिए और समायोजन के लिए, ये सभी यानी ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अधिगम इन सभी में अपना योगदान निभाता है। सीखना प्रक्रिया है उन्नति की, व्यवहार परिवर्तन की, विकास की। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा व्यवहार परिवर्तन की। सीखने से हम अपने व्यवहार में परिवर्तन ला सकते हैं, यानी ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगले देखते हैं दोस्तों, अंतर्दृष्टि सिद्धांत के प्रतिपादन है, प्रतिपादक हैं दोस्तों। तो अंतर्दृष्टि सिद्धांत के जो प्रतिपादक हैं वो कोहलर हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए सही होगा। बालक के मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित करता है। दोस्तों बालक के जो मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित करता है वो वंशानुक्रम, परिवार और समाज, यानी तीनों ही बालक के मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित करते हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ये सभी। बालक का मानसिक स्वास्थ्य निर्भर करता है विद्यालय पर, परिवार पर, समुदाय पर, तीनों पर ही निर्भर करता है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही होगा इन सभी पर। अगला देखते हैं दोस्तों, परिवार की निर्धनता का बालक में निम्न में से कौन सी भावना विकसित होती है? तो दोस्तों अगर कोई परिवार में, किसी बच्चे का परिवार में निर्धनता है, यानी परिवार गरीब है, तो उसमें बालक में जो भावना विकसित हो सकती है वो हीनता, असुरक्षित, असुरक्षा, उग्रता एवं कठोरता, ये तीनों ही भावना उत्पन्न हो सकती है, यानी ऑप्शन नंबर डी सही होगा। मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति रहता है जंगल में, पहाड़ पर, यथार्थ की दुनिया में, होटल में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यथार्थ की दुनिया में। एक समायोजित व्यक्ति क्या अनुभव करता है? दोस्तों एक समायोजित जो व्यक्ति होता है वो संतुलन, संतुष्टि और सुख तीनों प्रकार का अनुभव कर सकता है, यानी कि जो समायोजित व्यक्ति होता है वो पूर्ण रूप से अपने आप को यानी संतुष्ट मानता है, यानी कि संतुलन, संतुष्टि और सुख ये तीनों ही सही होंगे, और ऑप्शन नंबर डी। अगला देखते हैं दोस्तों, व्यक्तित्व यानी पर्सनैलिटी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से मानी गई है? दोस्तों पर्सनैलिटी शब्द जो है वो पर्सोना शब्द जो लेटिन भाषा का शब्द है उससे मिलकर बना है, जिसका अर्थ होता है मुखौटा, यानी 58 का जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी लेटिन। अगले देखते हैं दोस्तों, व्यक्तित्व शब्द की उत्पत्ति लेटिन भाषा के किस शब्द से हुई है? दोस्तों जैसे मैंने अभी बताया व्यक्तित्व शब्द की जो उत्पत्ति हुई है वो लेटिन भाषा के पर्सोना शब्द से हुई है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। लेटिन भाषा के पर्सोना शब्द का अर्थ क्या होता है? दोस्तों लेटिन भाषा के पर्सोना शब्द का अर्थ होता है मुखौटा, जैसे मैंने अभी बताया था। दोस्तों अगला देखते हैं, मजबूत चौड़े कंधे एवं सीने तथा संतुलित शरीर वाले व्यक्ति क्रोसमेर किस वर्ग में आते हैं? तो दोस्तों इसमें एक हम ट्रिक लगा सकते हैं, मजबूत चौड़े कंधे एवं सीने तथा संतुलित शरीर वाले जो होते हैं वो खेलने कूदने वाले होते हैं, और खेलने कूदने वाले को हम क्या बोलते हैं दोस्तों? एथलेटिक्स बोलते हैं, यानी ऑप्शन नंबर सी सही होगा। इसमें हम एक तरह की ट्रिक लगा सकते हैं। दुबले पतले तथा लंबे शरीर वाले व्यक्ति निम्न में से किस वर्ग में आते हैं? दोस्तों दुबले पतले लंबे शरीर वाले जो होते हैं, जो दुबले पतले होंगे दोस्तों उनको साइज में जोड़ने की आवश्यकता है, यानी हम ट्रिक लगा सकते हैं उनका शरीर में जोड़ने की आवश्यकता है, यानी उनको साइज में जोड़ो, क्योंकि वो अभी दुबले पतले हैं उनको अभी और कुछ जोड़ने की आवश्यकता है, तो यानी साइज जोड़, तो यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। निम्न में से कौन सा व्यक्तित्व मापन का सॉरी, निम्न में से कौन सी व्यक्तित्व मापन की व्यक्तिनिष्ठ विधि है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा प्रश्नावली विधि, आत्मकथा और साक्षात्कार, दो तीनों ही जो है ये व्यक्तित्व मापन की व्यक्तिनिष्ठ विधि है, यानी ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगले देखते हैं दोस्तों, निम्न में से कौन सा प्रक्षेपण विधियों के लिए सत्य है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा यह परीक्षण महंगे होते हैं, यानी option number A. T A T परीक्षण किसका मापन करता है? दोस्तों टी ए टी जो परीक्षण है वो व्यक्तित्व का मापन करता है, यानी ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक के अनुसार बुद्धि बुद्धि जीवन की समस्याओं एवं परिस्थितियों के प्रति समायोजन की योग्यता है? तो दोस्तों मनोवैज्ञानिक ईस्टन के अनुसार, यानी ऑप्शन नंबर बी। अगला देखते हैं दोस्तों, बुद्धि के सामूहिकरण सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो दोस्तों सामूहिकरण का जो प्रतिपादन किया था वो बिने ने किया था, यानी ऑप्शन नंबर डी। बुद्धि के द्वार द्वैकारिक सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी स्पीयरमैन। अगला देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम मनोविज्ञान की प्रयोगशाला प्रयोगशाला की स्थापना करके बुद्धि परीक्षण के कार्यों को वैज्ञानिक आधार पर प्रदान किया? तो दोस्तों जैसे कि अभी आप पता ही होगा ऑप्शन नंबर बी वुंट ने, जैसे हमने पीछे भी इसका जिक्र किया था। अगला देखते हैं दोस्तों, बुद्धि के बहुमानसिक योग्यता का सिद्धांत प्रतिपादक प्रतिपादन किया। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी केली तथा थर्स्टन ने। बुद्धि का एक कारक सिद्धांत निम्न में से किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी बिने एवं टर्मन द्वारा। अगला देखते हैं दोस्तों, बुद्धि लाब्दी का प्रयोग सर्वप्रथम किस मनोवैज्ञानिक ने किया? दोस्तों बुद्धि लाब्दी का सर्वप्रथम जो प्रयोग किया था वो अल्फ्रेड बिने ने किया था, यानी ऑप्शन नंबर ए। अगला देखते हैं दोस्तों, गिलफोर्ड ने कितनी मानसिक योग्यताओं सॉरी गिलफोर्ड ने कितनी मानसिक योग्यता के आधार पर बुद्धि की संरचना का वर्णन किया? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी तीन। प्रशासन के आधार पर बुद्धि परीक्षण के प्रकार हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए दो। सत्तर से अस्सी तक की बुद्धि लाब्दी वाले बालक को टर्मन ने किस नाम से पुकारा? दोस्तों मैंने आपको टर्मन वाली एक तालिका दिखाई थी, तो उसमें इन्होंने उनको जिनकी सत्तर से अस्सी के बीच की जो बुद्धि लाब्दी थी उनको उन्होंने हीन बुद्धि कहा था। अगले देखते हैं दोस्तों, स्टैनफोर्ड बिने स्केल का विकास किस देश में किया गया? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी अमेरिका। निम्न में से किस सॉरी निम्न में से किस मनोवैज्ञानिक ने बिने साइमन मापदंड का संशोधन किया? तो दोस्तों इसका जो संशोधन किया था वो टर्मन ने किया था, यानी ऑप्शन नंबर सी। तो दोस्तों ये हमारी वीडियो थी जो अभी खत्म हुई। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।